नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का acchi tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी शक्ति प्राप्त करने का मंत्र। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। शक्ति प्राप्त करने का मंत्र जाप करें और देखिए इसका महिमा। जो मित्रों लंबे दिनों से अपने शरीर की ताकत बढ़ाने के लिए अपेक्षा कर रहे थे हैं, आज उनके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। वैसे अगर किसी की शरीर शक्तिहीन है तो सामने वाले व्यक्ति से सामना करना संभव नहीं है, इसलिए अपने शरीर में शक्ति प्राप्त करना बहुत ही आवश्यकता है। तो कैसे करें अपने शरीर में शक्ति प्राप्त इस मंत्र के जरिए, चलिए जानते हैं। हमारे शरीर पांच तत्वों से बने हुए हैं। इन पांच तत्व को जागृत करने के लिए हमें मंत्र का साधना करना पड़ता है। पूरे शरीर में पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु एवं आकाश का प्रतिनिधित्व करते हैं। मूल रूप से ये सब मूल तत्व हमारे शरीर में बराबर मात्रा में रहने चाहिए। जब इनमें से कोई तत्व गड़बड़ होने लगता है या तो त्रुटि होना शुरू हो जाता है तो शरीर में कई प्रकार के बीमारी का घर जन्म लेना शुरू हो जाती है। इसलिए हमारे शरीर के इन पांच तत्वों को हमेशा स्वस्थ रखना होगा, जिससे शरीर पूरी तरह शक्तिमान बना रहे। हिंदू शास्त्र के अनुसार प्राचीन काल में शरीर बनाने के लिए खान पान का ध्यान उतना नहीं देता था। शरीर बनाना है तो तंत्र मंत्र साधना करके बनाया जा सकता है। शास्त्र के अनुसार उस समय फल का सेवन लोग अधिक करते थे, जिससे शरीर में हमेशा शक्ति बनाए रहते थे। वर्तमान आज के दौर में शरीर बनाने के लिए तो मीट, मछली, अंडे के पीछे पड़े हैं। बहुत कम लोग जानते हैं फल खाने से शरीर कैसे स्वस्थ रहता और कैसे बलवान रहते हैं। अगर कोई व्यक्ति बलवान बनना चाहते हैं या अपने शरीर में अधिक से अधिक शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो नॉनवेज भोजन परहेज करना होगा, क्योंकि यह मंत्र उन व्यक्ति के शरीर में प्रभावशाली ऊर्जा प्रदान करेंगे जहां नॉनवेज भोजन करने से इस मंत्र का कुछ भी काम होने वाला नहीं है। अगर आप शरीर में शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हमेशा नॉनवेज भोजन करना होगा। यह मंत्र वह शक्ति प्रदान करते हैं जहां मनुष्य के शरीर हमेशा स्वस्थ रहेंगे और सामने वाला व्यक्ति देखते रह जाएंगे। वर्तमान यह कल युग है, यहाँ 90% लोग पाप में लिप्त हैं और 10% लोग ही जो पुण्य वाले व्यक्ति हैं। इसलिए देवी देवताओं के मंत्रों सिद्ध करना इतना आसान नहीं हो सकता है। आप अगर भक्ति और श्रद्धा के साथ इस मंत्र का जाप करेंगे तो शायद हो सकता है कि कुछ दिन के अंदर आपके पास यह मंत्र सिद्ध हो जाए। शरीर में अपार शक्ति अर्जित कर सकते हैं इस मंत्र के जरिए, लेकिन विश्वास और भक्ति रखना बहुत ही जरूरी है।
अगर आप मंत्र जाप करते समय ध्यान ईश्वर प्रति हमेशा रखेंगे तो बहुत जल्द इस मंत्र का सिद्ध कर पाएंगे। तो चलिए, अपार शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो बजरंग बली हनुमान के इस मंत्र का जप करें, जिससे आपके शरीर में वज्र जैसे शक्ति प्रदान होंगे। प्रतिदिन सुबह उठकर यह मंत्रों का जाप निरंतर करें। आपके मन में जितना इच्छा है इस मंत्र का जाप उतना करें। जितनी देर तक इस मंत्रों का जप करेंगे उतना ही आपको फायदे मिलेंगे। ऐसा नहीं कि आप एक दिन दो दिन किया और फिर बंद कर दिया। यदि आप प्रतिदिन निरंतर इस मंत्र का जप करेंगे तो आने वाले समय में आपके शरीर में वह शक्ति प्रदान होंगे कि आप खुद भी नहीं जान सकते हैं। बजरंग बली हनुमान की यह मंत्रों निरंतर जप करने से आपके पास सिद्ध हो जाएगा। उसके बाद आप खुद ही समझ सकेंगे कि आपके शरीर में कैसे चमत्कार होने जा रहे हैं। हाँ हनुमते रुद्रात्म कायम हो फट। यह मंत्रों जब आपके पास सिद्ध हो जाएंगे तो आपके सामने वाले व्यक्ति आकर्षित होंगे। यदि कोई भी व्यक्ति आपसे शत्रुता करने की प्रयास करेंगे तो भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर में अपार शक्ति मौजूद रहेंगे, जिससे सामने वाले व्यक्ति आपको देखते ही डरने लगेंगे। यदि आपका कोई अपने आदमी कमजोर है तो उन्हें इस वीडियो को अवश्य शेयर करें। आपका एक शेयर से उनको भी मदद मिलेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।